कैसे हैं सभी स्टूडेंट? आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम CTET Science Paper-2 की तैयारी कर रहे हैं और लगभग हमने सारी तैयारी को बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। मैंने कमेंट बॉक्स में देखा था, बहुत से बच्चों के कमेंट थे कि मैम जो साउंड टॉपिक है उसके previous year या कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन हमें साउंड टॉपिक से करा दीजिए ताकि वो टॉपिक जो है वो हमारा लास्ट टाइम पे एक बार और अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज की ये क्लास साउंड टॉपिक से रिलेटेड है। यहाँ से क्वेश्चन CTET 2020 में बना था, तो हो सकता है साउंड टॉपिक से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल जाए। तो इस क्लास में मैं कोशिश करूँगी क्वेश्चन के माध्यम से कि जो साउंड टॉपिक है या उससे रिलेटेड कोई भी डाउट है वो आपका लास्ट टाइम में क्लियर हो जाए। और जिनका एग्ज़ाम कल को है उनको मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। बहुत ही बढ़िया तरीके से अपना एग्ज़ाम करके आए, कूल माइंड से एग्ज़ाम करना है। स्पेशली ध्यान रखना है कि किस कथन में बोल रहा है कि नहीं, नॉट करेक्ट या करेक्ट, वो चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान रखनी है। सही आता हुआ गलत नहीं होना चाहिए। बहुत ही रिलैक्स्ड माइंड से आप साइंस का पेपर वहाँ पर करें। और मेरी तरफ से सभी बच्चों को जिनका 20 को या आगे अभी भी जो भी एग्ज़ाम होंगे तो सबको मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। तो आज की इस क्लास में हम साउंड से रिलेटेड जितना भी इशू है आपका वो आपका मुझे लगता है इस क्लास को देखने के बाद क्लियर हो जाएगा। और ऐसी आपकी प्रैक्टिस सीरीज जो है वो कंटिन्यूस जो है वो आपकी एंड टाइम तक चल।
शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं ध्वनि साउंड से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, साउंड कैन ट्रेवल थ्रू, ध्वनि संचरित हो सकती है किसमें? गैस, सॉलिड, लिक्विड या तीनों में। देखिए, जो साउंड होती है, जो ध्वनि होती है, उसको संचरित होने के लिए, उसको एक जगह से दूसरी जगह पहुँचने के लिए एक माध्यम की ज़रूरत होती है। और वो माध्यम क्या होते हैं? वो कण होते हैं और पार्टिकल होते हैं। तो जिस सब्सटेंस के एक सब्सटेंस से दूसरे सब्सटेंस तक पहुँचने में कण होंगे, पार्टिकल होंगे, तो वहाँ पर साउंड का क्या हो जाएगा? संचरण हो जाएगा, वो एक जगह से दूसरी जगह कंपन करते हुए चली चली जाएगी। तो जैसे अगर मैं गैस की बात करूँ, वायु की बात करूँ, तो वायु में कण होते हैं, पार्टिकल होते हैं, तो वहाँ पर मीडियम है, तो साउंड जो है वहाँ पर ट्रेवल कर जाएगी। Same as it is solid, solid में भी साउंड जो है वो ट्रेवल करती है। वहाँ पर तो जो पार्टिकल होते हैं, जो कण होते हैं, जो वो बहुत पास-पास होते हैं, जिसकी वजह से साउंड जो है बहुत ही अच्छे से ट्रैवल करती है। Same as it is liquid में भी कण होंगे, पार्टिकल होंगे, तो वहाँ पर भी साउंड जो है वो आपकी ट्रैवल कर जाती है। तो यहाँ पर जो आंसर होने वाला है वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। ठोस, द्रवों और गैसों में, तीनों में जो आपकी साउंड ध्वनि होती है वो ट्रैवल करती है। और एक क्वेश्चन और इस तरह से बना था सीटेट में कि सबसे ज़्यादा साउंड जो होती है, ध्वनि होती है, वो किस में ट्रैवल करती है? तो सबसे ज़्यादा वो आपकी सॉलिड, ठोस में करेगी। क्यों? क्योंकि ठोस में जो कण होंगे, पार्टिकल बहुत पास-पास होंगे, जिसकी वजह से जब आप कंपन करेंगे, वाइब्रेशन होगा पार्टिकल में, तो वो बड़ी आसानी से एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल में चला जाएगा और इससे क्या होगा, साउंड जो है ना वो बहुत ही अच्छी स्पीड से ट्रैवल करेगी।
अगर आप वायु में ट्रेन की आवाज़ सुनेंगे और पटरी पर कान रखने के बाद आवाज़ सुनेंगे तो आपको जो पटरी है, जो रेलवे ट्रैक है, उस पे से जल्दी सुनाई आ जाएगी एज़ कंपेयर टू वायु हवा में। क्यों? क्योंकि जो सॉलिड है, पटरी जो है वो स्टील की है, सॉलिड है, वहाँ पर जो साउंड है ना वो बहुत अच्छे से ट्रैवल करेगी, तो वहाँ पर आपको जल्दी सुनाई आ जाएगी एज़ कंपेयर टू एयर, ठीक है। तो जो साउंड में, जो साउंड है ना वो आपके मीडियम, मीडियम पर डिपेंड करती है और सॉलिड में जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत क्लोज होती हैं, तो साउंड जो है वो बहुत आसानी से ट्रेवल कर जाती है तेज स्पीड के साथ। तो सॉलिड में साउंड सबसे ज़्यादा होती है, बाकी इन तीनों में भी साउंड होगी। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर सही होगा, यहाँ पर साउंड ट्रेवल कर जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से हम बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर समझ लेंगे। Which of the following voices is likely to have minimum frequency? निम्न में से वाक ध्वनि की आवृत्ति न्यूनतम होने की संभावना है किसमें? एक लड़की में, एक छोटे बेबी बॉय में, एक आदमी में या एक औरत में। देखिए अब हम इसको ध्यान से समझेंगे। पहले हमें समझना होगा फ्रिक्वेंसी क्या होती है, हमारी आवृत्ति क्या होती है, ठीक है, जिसको हम आवृत्ति बोलते हैं। देखिए एक पॉइंट पर, एक पॉइंट पर जितने वाइब्रेशन होंगे कुछ निश्चित समय में, वही आपकी फ्रिक्वेंसी होगी। जैसे ये पॉइंट है तो इस पॉइंट पर बार-बार वाइब्रेशन हो रहा है, वो भी कितनी बार और किसी निश्चित समय में। सपोज एक सेकंड, एक सेकंड का समय है और एक सेकंड में इस पॉइंट पर जितनी बार वाइब्रेशन होंगे, जितनी बार ऑसिलेशन होगा, वही आपका क्या कहलाता है, फ्रिक्वेंसी कहलाती है। तो frequency is number of oscillation, जितने भी ऑसिलेशन होंगे पर यूनिट टाइम उस निश्चित समय में, वही आपकी फ्रिक्वेंसी होती है, वही आपकी आवृत्ति होती है। और ये आपको याद रखना होगा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, पिच के, जिसे हम तारत्व बोलते हैं। तो ये पिच के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। पिच माने क्या होता है, हाउ लो और हाई द साउंड इज, मतलब कितनी तीखी, तीखी और कम तीखी। तो जो फ्रिक्वेंसी है वो डिपेंड करती है पिच पर, श्रिलनेस पर। अगर तीखी साउंड फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी तो जो पिच है वो ज़्यादा होगी, जो आवाज़ होगी वो बहुत तीखी होगी। जैसे लड़कियों की आवाज़ होती है वो थोड़ी सी, अ, पतली होती है, तीखी होती है, तो उनकी पिच जो है वो ज़्यादा होगी क्योंकि उनकी फ्रिक्वेंसी भी क्या है, ज़्यादा होती है। तो जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा उसकी पिच ज़्यादा, उसकी जो आवाज़ होगी वो तीखी, जैसे कोयल की आवाज़ है पतली सी है, तीखी सी है, तो वहाँ पर उसकी आवाज़ जो है काफ़ी हाई है, है ना। तो वो उस तरह से जैसे आदमी होते हैं उनकी जो पिच होती है वो लो होती है क्योंकि उनकी आवाज़ जो होती है वो काफ़ी भारी होती है, उनकी आवाज़ श्रिल नहीं होती। श्रिल जो आवाज़ होती है, तीखी आवाज़ जो होती है वो लड़कियों की होती है। क्यों? क्योंकि उनकी जो फ्रिक्वेंसी ऑफ साउंड है वो ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू जो बॉयज़ होती हैं। तो यहाँ पर फ्रिक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है क्या आपकी पिच, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी, इसका तो आप स्नैपशॉट खींच लीजिए, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी उतनी ही ज़्यादा पिच होगी, उतनी ही ज़्यादा आवाज़ कैसी होगी, श्रिल होगी, तीखी होगी। और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, एम्पलीट्यूड के, क्या फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी जो एम्पलीट्यूड है, जो हमारा आयाम है, उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। मतलब जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी उतना ही कम आपका एम्पलीट्यूड होगा। एम्पलीट्यूड क्या होता है, जैसे ये पॉइंट है, यहाँ पे फ्रिक्वेंसी जो है आपकी जो वेव है वो जा रही है, है ना, इस तरह से जा रही है, ऐसे करके ये यहाँ पर इस तरह से जा रही है पॉइंट में। तो ये जितनी ऊंचाई तक आपकी वेव पहुँचेगी और जितनी नीचाई में भी जितनी नीचाई तक आपकी वेव पहुँचेगी, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस ही क्या होता है आपका एम्पलीट्यूड होता है कि कितना मैक्सिमम डिस्टेंस एक वेव जो है ऊपर ट्रैवल करती है, कितना मैक्सिमम हाइट पे वो जाती है, वही उसका आयाम होता है, वही उसका एम्पलीट्यूड होता है। और जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी आप याद रखेंगे उतना ही जो एम्पलीट्यूड होता है वो कम होता है, और जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है उतनी ही पिच जो होती है वो ज़्यादा होती है। तो दो रिलेशन मैंने यहाँ पर समझाई आपको, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी उतनी ही ज़्यादा पिच होगी, उतनी ही तीखी आवाज़ होगी, और जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी एम्पलीट्यूड जो आयाम होगा वो उतना ही कम होगा। ये दोनों रिलेशन आपको याद रखने हैं, सारे क्वेश्चन इन्हीं पर ही बेस्ड हैं। तो ये पूछ रहा था क्वेश्चन में कहाँ मिनिमम फ्रिक्वेंसी होगी, मिनिमम फ्रिक्वेंसी वहाँ होगी जहाँ पिच भी, जहाँ जो आपका तारत्व है, जो पिच है वो भी सबसे कम होगा, और जो पिच होगी सबसे कम वो एक आदमी की आवाज़ में होगी, पुरुष की आवाज़ में होगी। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही होगा, क्योंकि जो पुरुष है, जो आदमी है, उसकी जो आवाज़ होती है वो बहुत ही बैठी हुई होती है, भारी होती है, और वहाँ उनकी आवाज़ तीखी नहीं होती, तो वो पिच जो होती है उनकी कम होती है, और पिच कम होने की वजह से जो फ्रिक्वेंसी है वो भी कम हो जाएगी। जबकि लड़कियों की जो पिच होती है वो हाई होती है, जिसकी वजह से उनकी फ्रिक्वेंसी ऑफ साउंड भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। ठीक है, ये वाली बात यहाँ पर समझ में आ गई। तो इस क्वेश्चन का आंसर था option number three. Next question बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। Which of the following statement is not correct, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। Sound can not travel in vacuum, ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं हो सकती, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि मैंने आपको बताया साउंड ध्वनि के लिए आपको किसी माध्यम की ज़रूरत है, कण पार्टिकल की ज़रूरत है। आप किसी ग्लास के अंदर से अगर सारी हवा निकाल देंगे और उसके अंदर फिर आपको कुछ आवाज़ की कोशिश करेंगे कि आपको कोई आवाज़ आ जाए तो वो आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि साउंड के लिए किसी ना किसी पार्टिकल की ज़रूरत होती है। और वैक्यूम का मतलब क्या होता है? निर्वात, हवा जहाँ पर बिल्कुल ना हो, और जब निर्वात की कंडीशन होगी तो वहाँ पर कण होंगे ही नहीं, और जब कण नहीं होंगे, पार्टिकल नहीं होंगे तो साउंड ट्रेवल करेगी नहीं। और ये यही बोल रहा है कि sound can not travel in vacuum. तो ये वाली बात निर्वात में आपकी जो ध्वनि है वो संचरण नहीं करती, बिल्कुल सही है। नॉइस पॉल्यूशन में कॉज पार्शियल हियरिंग इम्पेयरमेंट, जो शोर प्रदूषण होता है आंशिक श्रवण अशक्तता उत्पन्न कर सकती है। जी हाँ, जो सुनाई में दिक्कत आ जाती है, है ना, जब आपके कानों में ध्वनि बार बार ऐसे जो नॉइस होती है वो ज़्यादा आने लगती है तो आपको हियरिंग प्रॉब्लम हो सकती है, ये बात बिल्कुल सही है। For human ear the audible range is twenty hertz to to twenty thousand hertz. जी हाँ, ये बात भी सही है और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। ये क्वेश्चन ऐसे ही बन जाएगा कि जो मानव का कान होता है वो किससे कितने रेंज की फ्रिक्वेंसी को सुन सकते हैं, तो वो बीस हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज तक की जो फ्रिक्वेंसी होती है वो हम सुन सकते हैं, वो हमारी ऑडिएबल रेंज होती है जिसको हम सुन सकते हैं। बीस हर्ट्ज से जो कम होती है वो आपकी इंफ्रारेड होती है, सॉरी इंफ्रासोनिक होती है, और जो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर होती है वो आपकी अल्ट्रासोनिक होती है। तो ना तो हम इंफ्रासोनिक सुन सकते हैं और ना ही हम अल्ट्रासोनिक सुन सकते हैं, हम बीस से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी को ही सुन सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी सही है। The lower the frequency of vibration the higher is the pitch, ये ऑप्शन ही यहाँ पर गलत है। और अभी मैंने आपको समझाया था फ्रीक्वेंसी डायरेक्टली डिपेंड करती है आपके पिच पर, तारत्व पर। जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतना ही पिच ज़्यादा होगा, और ये यहाँ पर कह रहा है फ्रीक्वेंसी कम है पिच ज़्यादा होगी, तो ये बात यहाँ पर हो गई गलत, तो ऑप्शन नंबर डी ही आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number four, time taken by an object to complete one oscillation is called. किसी वस्तु द्वारा एक दोलन को पूरा करने में लिया गया समय क्या कहलाता है? वही उसका आवर्त काल, टाइम पीरियड कहलाता है। कि कोई वस्तु जब एक दोलन, एक दोलन करने में जितना समय लेगी वही उसका आवर्त काल होगा, टाइम पीरियड होगा। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five, loudness is determined by the dash of vibration. प्रबलता कंपन के डैश पर निर्धारित, सॉरी प्रबलता कंपन के डैश से निर्धारित की जा सकती है। जो लाउडनेस होती है वो किससे डिटरमाइन होती है? वो आपके एम्पलीट्यूड, आयाम से डिटरमाइन होती है। ये आपको याद रखना होगा, जितना ज़्यादा आयाम होगा उतनी ही ज़्यादा लाउडनेस होगी, और जितना आयाम कम उतनी ही लाउडनेस कम। तो प्रबलता जो होती है कंपन में वो किस पर, किसके माध्यम से निर्धारित होती है उसकी प्रबलता, कि कितनी ऊंचाई तक वो गई, एम्पलीट्यूड से माध्यम से निर्धारित होती है, आयाम के माध्यम से निर्धारित होती है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही है, आप इसका स्नैपशॉट भी ले सकते हैं। Loudness is determined by the amplitude of vibration. Next question देखते हैं, question number six, श्रिलनेस जो मैंने बताया था अभी, तीखापन होता है आवाज़ में। Shrillness of a sound is determined by the by the dash of vibration. यहाँ पर आंसर लिख गया है। ध्वनि की तीक्ष्णता जो होती है कंपनों की डैश से निर्धारित होती है। मैंने बताया था जो पिच होती है वो डायरेक्टली डिपेंड करती है किस पर, फ्रीक्वेंसी पर। तो आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी, ऑप्शन नंबर सी जो है या थर्ड जो है यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। जो श्रिलनेस है, जो तीखापन है, वो किस पर डिपेंड करता है, वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। और जो लाउडनेस होती है वो किस पर डिपेंड करती है, वो एम्पलीट्यूड, आयाम पर डिपेंड करती है। बस इतनी बातें आपको समझनी है। और फ्रीक्वेंसी जो है आयाम के विपरीत चलती है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतना ही एम्पलीट्यूड कम होगा, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। Next question, question number seven, the unit of frequency is, आवृत्ति का मात्रक यहाँ पर आपको बताना है। बहुत ही सिंपल है और ये सबको पता होगा और ये क्वेश्चन आया है सीटेट में, ऐसी बात नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है, हर्ट्ज, जो कि हमारी फ्रीक्वेंसी का मात्रक है, यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट, जो कि न्यूमेरिक क्वेश्चन है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एनसीईआरटी में डिट्टो यही क्वेश्चन है और थोड़ा सा चेंज करके सीटेट वालों ने ये क्वेश्चन दिया था। A pendulum oscillate forty time in four second, find it time period and frequency. एक दोलन चार सेकंड में, एक लोलक, यहाँ पर दोलन लिख दिया है, लोलक है ये, एक लोलक चार सेकंड में चालीस बार दोलन करता है, ऑसिलेट करता है, तो हमें इसका आवृत काल और इसकी आवृत्ति, इसका टाइम पीरियड भी बताना है और इसकी फ्रीक्वेंसी भी बतानी है। सबसे पहले एक फॉर्मूला याद रखना है आपको, किसका, फ्रीक्वेंसी का। मैंने क्या बताया था आपको कि फ्रीक्वेंसी क्या होती है, नंबर ऑफ ऑसिलेशन, कोई एक बॉडी, कोई एक ऑब्जेक्ट कितने दोलन, कितने ऑसिलेशन करता है उतने एक निश्चित समय में, वही आपकी फ्रीक्वेंसी होती है। तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, नंबर ऑफ ऑसिलेशन टेकन, कितना पॉइंट से एक पॉइंट पर कितने ऑसिलेशन होंगे उस निश्चित समय में, वही आपकी फ्रीक्वेंसी होती है। तो फ्रीक्वेंसी होती है आपकी ऑसिलेशन अपॉन टाइम, दोलन बटे जो आपका समय है, ठीक है। तो यहाँ पर हम फॉर्मूले में रख देंगे ऑसिलेशन, कितने ऑसिलेशन करे एक पेंडुलम ने, चालीस ऑसिलेशन करे, कितने सेकंड में, चार सेकंड में। तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी यहाँ पर, टेन हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी क्या होगी आपकी, टेन हर्ट्ज। कहने का मतलब एक सेकंड में, एक सेकंड में कितने दोलन करेगा वो, चालीस तो दोलन कर रहा है चार सेकंड में, तो एक सेकंड में वो दस ऑसिलेशन करेगा और वो दस ऑसिलेशन ही उसकी फ्रीक्वेंसी है जिसको हम टेन हर्ट्स में रिप्रेजेंट करेंगे। तो समझ में आ गया फ्रीक्वेंसी क्या है कि कोई ऑब्जेक्ट कितने दोलन करता है एक निश्चित समय में या एक सेकंड में कितने दोलन कर रहा है, वही उसकी फ्रीक्वेंसी है। तो यहाँ पर इस फ्रीक्वेंसी, यहाँ पर इस पेंडुलम की जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, वो टेन हर्ट्स है, क्योंकि चालीस ऑसिलेशन कर रहा है चार सेकंड में, तो एक सेकंड में उसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर निकल कर आ गई, आवृत्ति निकल कर आ गई टेन हर्ट्स, जो कि हमारे फर्स्ट और डी ऑप्शन में दे रखी है।
उसके बाद हमें टाइम पीरियड भी निकालना है। देखिए जो फ्रिक्वेंसी होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है टाइम पीरियड के, one upon T is equal to frequency. यही तो हम कर रहे थे, oscillation upon time, time period. तो याद रखेंगे फ्रिक्वेंसी और टाइम पीरियड का उल्टा रिलेशन चलता है और इसी हिसाब से हम फॉर्मूले में रख देंगे। जो हमारी फ्रिक्वेंसी है वो हमने निकाल ली है, यहाँ पर कितनी हो गई हमारी टेन हर्ट्स हो गई, ठीक है। और हमें यहाँ पर क्या निकालना है, टाइम पीरियड निकालना है, हमारा आवर्त काल निकालना है। तो इस हम टाइम पीरियड को ऊपर ले जाएंगे और टेन को हम नीचे ले आएंगे। तो जो टाइम पीरियड होगा वो हमारा क्या होगा, वन अपॉन टेन, या फिर मैं ये बोलूँगी ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड। तो ऑप्शन नंबर वन ही यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। टाइम पीरियड होगा आपका ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड और फ्रिक्वेंसी होगी आपकी टेन हर्ट्ज। तो फॉर्मूले याद रखने हैं, एक तो आपको फ्रीक्वेंसी का क्या होता है ऑसिलेशन अपॉन टाइम, और एक आपको फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड का रिलेशन बताना हो, जब आपको फ्रीक्वेंसी पता हो तो वो होता है वन अपॉन टाइम पीरियड। तो यहाँ पर पहले हमने फ्रीक्वेंसी निकाल ली और उसके माध्यम से हमने टाइम पीरियड बता दिया, तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. The sound from a mosquito is produced when it vibrate it wings at an average rate of 500 vibration per second. What is the time period of vibration? एक मच्छर अपने पंखों को 500 कंपन प्रति सेकंड की औसत दर से कंपित करके ध्वनि उत्पन्न करता, करता है, तो कंपन का हमें आवृत काल बताना है। तो फिर से यहाँ पर कंपन का जो आवृत काल क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका वन अपॉन फाइव हंड्रेड, कि वो कितने वाइब्रेशन कर रहा है पर सेकंड में। तो पर सेकंड में वो कितने वाइब्रेशन कर रहा है, 500 कर रहा है। तो एक अपॉन पाँच सौ जब हम करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पहले तो आपका हो जाएगा पॉइंट लगेंगे, ठीक है, एक ज़ीरो से काम नहीं चलेगा, फिर एक ज़ीरो हो जाएगा तो सौ हो जाएगा, फिर एक ज़ीरो हो जाएगा तो फिर ये हज़ार हो जाएगा, और पाँच सौ के टेबल में हज़ार दो बार चला जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू, जो कि हमारा कौन सा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थ्री होगा, zero point zero zero two second. तो यही यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा। तो याद रखिए आवृत काल निकालना है तो वो हम कैसे निकालेंगे कि कितने कंपन कर रहा है वो एक सेकंड में, तो एक सेकंड में वो 500 कंपन कर रहा था, तो वन अपॉन फाइव हंड्रेड की वैल्यू हमारी आ गई zero point zero zero two second. तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number ten, which of the following statement is true related to noise and music. संगीत और ध्वनि के बारे में कौन सा कथन सही है। देखिए जो संगीत होता है, म्यूजिक होता है, उसकी जो ध्वनि होती है वो बड़ी प्लीजेंट होती है, बड़ी अच्छी होती है, जबकि जो नॉइज़ होती है उसकी ध्वनि जो होती है वो बड़ी अनप्लेजेंट होती है, बड़ी अनवांटेड होती है और आपको पसंद नहीं आती। तो यहाँ पर इसी के हिसाब से हमें आंसर बताना है। Music produce a pleasing sensation while noise is an unwanted and unpleasant sound. तो ऑप्शन नंबर थ्री ही यहाँ पर बिल्कुल सही है। जो संगीत की ध्वनि है वो मधुर होती है, जबकि शोर जो होता है वो एक अवांछित और अप्रिय ध्वनि है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर या ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eleven, loudness of sound is measured in the unit of. जैसे मैंने बताया था जो लाउडनेस होती है वो एम्पलीट्यूड आयाम पर निर्भर करती है, तो वो लाउडनेस जो है हम उसको किस यूनिट में मेज़र करते हैं वो होता है आपका डेसिबल। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, ठीक है। Next question, question number twelve, before playing a sitar a sitarist always adjust the tension of the string of the sitar and tries to pluck it suitably. By doing so the sitarist adjust the. Sitar बजाने से पहले एक सितार वादक हमेशा सितार के तार के तनाव को समायोजित करता है और इसे उपयुक्त रूप से बांधने की कोशिश करता है। ऐसा करके सितार वाद क्या समायोजित करता है ये हमें बताना है कि यहाँ पर क्या वो उसकी लाउडनेस, देखो एम्पलीट्यूड और इंटेंसिटी तो यहाँ पर होगा नहीं, ठीक है, वो तो इतना सितारवाद नहीं देखेगा। यहाँ पर क्या वो चीज़ देख रहा है, उसे यहाँ पर आवाज़ को एडजस्ट करना है कि आवाज़ कितनी बारीक होगी और कितनी तीखी होगी, तो वो किस चीज़ पर निर्भर करेगा, वो आपका पिच होगा। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा, पिच ऑफ द स्ट्रिंग, सितार के तार की पिच, उस पर वो उस चीज़ को एडजस्ट कर रहा है कि आवाज़ की आवाज़ जो है वो कितनी पतली आएगी, कितनी कम श्रिल होगी, श्रिल होगी, पतली होगी मतलब श्रिल होगी, या फिर कितनी ज़्यादा वो बैठी हुई होगी, तो वो पिच को मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirteen, which of the following statement are correct. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये हमें बताना है। Sound is produced by vibration, ध्वनि कंपन द्वारा निर्मित होती है। जी हाँ, साउंड आप कभी भी देख लीजिए, आप किसी घंटे को बजाइए या किसी भी चीज़ को बजाएंगे ना, बजाने से पहले उसको छू के देखिए और बजाने के बाद उसको छू के देखिए, तो आपको पता चलेगा बजा छू जब बजाने के बाद आप छुएंगे तो वहाँ पर कंपन होगा, वाइब्रेशन आपको फील होगा। तो साउंड तभी प्रोड्यूस होती है जब वाइब्रेशन होता है, जब कंपन होता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। Sound require a medium for propagation, जी हाँ, माध्यम चाहिए होता है साउंड को, अगर माध्यम नहीं होगा तो साउंड जो है वो संचरण नहीं करेगी, क्योंकि उसको कण चाहिए, उसको पार्टिकल चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सेकंड भी बिल्कुल सही है। Light and sound both require a medium for propagation, ये ऑप्शन गलत है। लाइट को ज़रूरत नहीं होती, जो आकाश से जो हमारी पृथ्वी तक, जो सन से हमारी पृथ्वी का तक प्रकाश आता है, तो वहाँ पर तो कोई हवा है नहीं, वैक्यूम है, वहाँ पर तो निर्वात है, कोई कण है नहीं, फिर भी लाइट आ जाती है। तो लाइट के लिए हमें कोई मीडियम नहीं चाहिए, लेकिन साउंड के लिए हमें हमेशा मीडियम चाहिए और ये कह रहा है दोनों के लिए चाहिए, तो ये ऑप्शन हो गया गलत। Sound travel slower than light, जी हाँ, जो ध्वनि होती है वो प्रकाश की तुलना में धीमी गति से यात्रा करती है। तो मुझे आप बताएंगे ज़रा कि कमेंट बॉक्स में प्रकाश की चाल कितनी होती है, ठीक है। अब इसको समझ लीजिए ये क्या कह रहा है। देखिए, जब बिजली कड़कती है तो आपने देखा है पहले क्या होता है, बिजली दिखाई देती है और उसके बाद उसके कड़कने की आवाज़ आती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो बिजली दिख रही है वो तो लाइट है, तो लाइट जो है वो ज़्यादा तेज़ी से चलती है, और जो बिजली है, जो सॉरी बिजली जो लाइट चमक रही है वो तो ज़्यादा तेज़ी से होती है, लेकिन जो उसकी आवाज़ है, जो साउंड है, उसकी स्पीड कम होती है। इसलिए क्या होता है, पहले आपको, अ, बिजली दिखाई देती है और उसके बाद उसके कड़कने की आवाज़ आती है। वो इसी वजह से है क्योंकि लाइट की जो स्पीड है वो साउंड से ज़्यादा होती है। और ये यही कह रहा है कि साउंड जो है वो उसकी स्पीड जो है वो स्लो है लाइट से। तो जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो आंसर आपका होगा, अ, यहाँ पर सिर्फ ऑप्शन नंबर थ्री गलत है या थर्ड ऑप्शन गलत है, तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ये हमारे कौन से ऑप्शन में है, ये हमारे डी ऑप्शन में है और यही हमारा सही हो जाएगा। Next question, question number fourteen, if the frequency of vibration of a body is decreased and it amplitude is increased then, यदि किसी वस्तु की कंपनों की आवृत्ति घटती है और उसका आयाम बढ़ता है तब क्या होगा? मैंने सब समझा दिया है। फ्रिक्वेंसी जब घटेगी तो याद रखना है पिच, जो उसकी श्रिलनेस है वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। मैंने बार-बार बोल दिया है फ्रिक्वेंसी पिच पर डायरेक्टली निर्भर करती है। तो जब फ्रिक्वेंसी भी घट रही है, यहाँ पर जब आवृत्ति घट रही है तो जो हमारा तारत्व है, जो पिच है वो भी घटेगी। और ये कह रहा है यहाँ दोनों में बढ़ेगी, तो ये ऑप्शन तो बाहर। यहाँ पर क्या कह रहा है, तारत्व बढ़ेगा, तारत्व तो बढ़ ही नहीं सकता। जब फ्रिक्वेंसी, जब आवृत्ति घट रही है तो तारत्व भी घटेगा। अब या तो ऑप्शन नंबर वन है या ऑप्शन नंबर डी है। अब आगे देखते हैं, एंड इट्स एम्पलीट्यूड इंक्रीज, और मैंने बताया था एम्पलीट्यूड जो होता है वो लाउडनेस पर निर्भर करता है। जितनी ज़्यादा लाउडनेस होगी उतना ही ज़्यादा आपका आयाम होगा, एम्पलीट्यूड होगा। और अगर एम्पलीट्यूड बढ़ रहा है तो जो लाउडनेस है, जो प्रबलता है वो भी आपकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। पिच डिक्रीज, फ्रिक्वेंसी घट रही है तो पिच तो घटेगी, लेकिन एम्पलीट्यूड जो आयाम है वो बढ़ रहा है तो जो, अ, प्रबलता है, जो लाउडनेस है वो भी बढ़ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट और last question, if the frequency of a simple pendulum is two hertz, how many oscillation will it complete in sixteen second? यदि एक सरल लोलक की आवृत्ति दो हर्ट्ज हो तो यह 16 सेकंड में कितने दोलन पूरे करेगा। देखिए फ्रीक्वेंसी मैंने अभी आपको बताया था कितने ऑसिलेशन करता है वो कितने समय में, वो आपकी फ्रीक्वेंसी होती है। तो फ्रीक्वेंसी हमें बता दी दो हर्ट्ज, तो मैं फ्रीक्वेंसी की जगह क्या लिख दूंगी, दो। ऑसिलेशन मुझे पता है, वो पूछ रहा है कि वो कितने ऑसिलेशन करेगा, कितने दोलन करेगा। तो दोलन जो है वो ऑसिलेशन जो है वो मुझे निकालने हैं और कितने समय में वो कर रहा है यहाँ पर बता दिया है सोलह सेकंड में। तो सोलह को मैं नीचे रख दूंगी, सोलह अब ऊपर चला जाएगा तो सिक्सटीन इंटू टू जब मल्टीप्लाई होगा तो क्या आ जाएगा, थर्टी टू। तो कितने दोलन उसने करे, तो उसने बत्तीस दोलन करे, तो ऑप्शन नंबर बी थर्टी टू यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये थे आपके फिफ्टीन क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। इस समय आपके शेयर सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है तो शेयर ज़रूर कर दें और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you for watching.